देश को बहुत कुछ हासिल होता है इसी हासिल में एक होता है नेता का उभरना और वो भी अपने कम्मिनिकेशन स्किल की वजह से अपने तर्वू की मस्बूती और कहन के सलीके यानी भाषण से कश्मीर पर लोगसभा में हुई जोरदार चर्चा से भी एक ऐसा ही नेता उबरा है जोरदार तक्रीर कर देश की नजरों में चड़ा है नाम है जाम्यांग, शेरिंग, नाम्यार, लगदाख से बीजेपी के सांसर लगदाख यानी वो इलाखा जिसे कश्मीर से अलग कर यूनियन टेरिटरी यानी संग शासित प्रदेश बनाने की तैयारी है 34 साल की उम्र है, खड़े हुए और बोलने लगे तो एक-एक कर हर मुद्दे पर बेबाकी से बोले विरोधियों को पस्त करते दिखे और ये समझाते दिखे कि मोदी सरकार कश्मीर को लेकर जो बड़े बतलाओ करने जा रही है वो जरूरी है जब वो भाशन दे रहे थे तो दिल्चस्प तस्पीरे दिख रही थी अमिच्छा लगातार मेज थप थपा रहे थे भाशन के दोरान सदन में कई बार ठहा के भी लगे ये बिरला ही मौका होता है कि भाशन खत्म हो और लोगसभा स्पीकर खुद सदन के सामने सांसत के भाशन की तारीफ करे जाम्यांग, शेरिंग, नाम्याल के साथ ये भी हुआ ये भी हुआ कि पियम मोदी ने बकाइदा ट्वीट किया और खूब तारीफ की तो चलिए उनका पूरा भाशन पहले सुन लेते हैं और जाते-जाते कुछ उनके बारे में भी जान लेंगे जो गस्तियां पंडित जवालाल नेरु जी के लिजिशीप में कॉंग्रेस होने किया उस गस्ति का एक रिक्टिफिकेशन होने जा रहा है और हम सब इसका स्वागत करते हैं बहुत सारे लोगों ने अग्जेक्स महद्धा. अग्जेक्स महद्धा. बोल वी एब लोगों का मेरी सुना इदू को मै MAY आप एब लोगों सबनें तूर. भेधा बोलने निदे। तुन्य के सम्ता रखे अग्ढैक्स महद्धा. डेख और य्योरे स्पहर झा का कि इतने हैं ugो जो अबने जेँ अडियना जाता हूं कि सुन रहा था और बहुत लोगों ने मुझे खुशी हुआ बहुत लोगों ने लदाक ले करगिल के जिकर किया लेकिन मैं जानना चाहता हूँ क्या वाके वो लदाक जानते हैं यह लोग आज ताख बीते एकातर साल सेवन डिकेट लदाक को बिल्कुल अपना या नहीं बिल्कुल फैंके रखा वहाँ पर और वक्टावे दिया वक्टावे दिया इसी सदन में वो वो जमीन है का टुगड़ा है जहां पर एक तिनका का गास नहीं उठते है ऐसे व्यक्तवा देने वाले क्या लदाक को समझते हैं क्या लदाक के विशेश संस्क्रिटी को जानते है क्या लदाक के भाषा को जानते है क्या लदाक के रहन सहन खान पान वहाँ पे वहाँ के जोग्रिफिकल कंडिशन क्लाइमिटिक कंडिशन जो दुर्गम से तरह क्या वो जानते है या खाली किताबे पड़के बोल रहे हैं अच्छ महोद्या लदाग ने पिछले 71 येर यूटी के लिए संगर्श किया हम भाराग देश के अटूट अंग बनना चाहते थे 1948 में चार तरिकों पहला गपन लदाग बुदिश एसोसेशन के तब के प्रेजिडेंट ने पंडिट जवाला नेरु जी को दिया था तब के प्रदान मंत्री जी को कहा कि लदाग को या तो अब सेंट्रिली अड्मिनिस्टिटिव ऐसा कुछ बनाएए या नेफा टाइब बनाएए या इस पंजब के साथ राखिए लेकिन किसी भी कंडिशन में हमें कश्मीर के साथ बत रखिए ये हमने कहा था लेकिन जीन का सरकार था उन्होंने हमारे सुनवाई नहीं किया जानने के कोशिश तक नहीं किया और कश्मीर के नीचे आज तक हमारा डिवलोप्मेंट हमारा पॉलिटिकल एस्पिरिशन हमारा पहचान हमारा भाशा लुप्ट अगर हुआ है तो ये आर्टिकल 370 और कॉंग्रेस पार्टी जिमेवार नहीं अद्याक जी में डॉक्टर शमा परसद मुखर जी जैसे वीरों का कुशोक बाकुलर इंपोची जी से जैसे महन व्यक्टियों का तुप्स्तन शेवां जैसे जिनों ने लदाग को ये दिशा दिया कि हमें बारत के साथ रहना है बारत के जायकर करना है अपने देश के लिए मत मिट्मे के लिए तियार रहना है और आज तक बहुत सारे यहां पर हिस्टिरिकर रिफ्रेंज दे रहा था मैं याद दिलाना चाहूंगा चाह उन्निस सो पेंसर के वार हो उन्निस सो एक तर कहो या नैंटी नैंटी नाइन कहो या 1947 के कवेले हमला कहो इतिहास चेक करके देखिए लदाखी ने हमेशा बलीदान दिया हमेशा देश के लिए मरमिनते के लिए तेहर रहा मैं एक चीज़ जरूर के ना चाहूंगा एक चीज़ जरूर खोएंगे वहाँ दो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे सिर्फ दो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे और कश्मीर के भविश्या उजवाल होने वाला है सबाबती महदे करगिल के जिक्र कर रहा था यहां पे और सदन को मिज लिट करने के कोशिश कर रहा था में करगील से चून कियाता हूँ में घर्व से कहता हूं करगील वालों ने यूटी के लिए वोट दिया है मैं याद दिलाना चाहता हूँ सदन को 2014 के पार्लिमेंटरी अलेक्शन में यूटी हमारे लदाः के टॉप मिनिफेस्टो पे ठा और लदाग वालों ने मैजोरोटी ने यूटी के लिए वोट दिया 2019 के एलेक्शन में फिर हमने यूटी को election manifesto में लेके आया और हमने दोनों district में चाए भुदिस का हो चाए मुस्लिम का हो दोनों district में ले का हो करगिल का हो हर शित्र में हर लोगों के दरोजे पे जाके हमने लोगों को UT समझा या ये क्या है और लोगों ने बड़ी बहुमत के साथ आज तक लदाग में जितना भी parliamentary election हुआ है record margin के साथ ये सदन में मुझे आने का लोगों ने आफ़तर दिया लोगों ने नरंदर मोदी जी के सरकार पे विश्वास किया लोगों ने इस UT को स्वागाच किया आज करगिल के बात कर रहे हैं क्या वो जानते हैं ये करगिल मुझे इस सदन में कहने के कोई संकोच नहीं है तब के घ्रे मंतरी मानिनिया रजजना सिंग जी अब ले पदा रहे थे ओल पार्टी परलिमेंटरी डिलिकेशन जम्मू गये थे कश्मीर गये थे और आप ले आये थे तब के होम सेक्टरी के साथ पूरे लदाख के हर पॉलिटिकल पार्टी के बी जे पी कॉंग्रेस पी डी पी अन्सी ले के मैं कश्मीर की बात नहीं कर रहा हूँ वहां अलग अतावरन है मैं ले के बात कर रहा हूँ और साथी साथ हर रिलेजिस औरगनिजिशन के चाहिए लदाख भुदिस एसोसेशन हो अन्जुमन इमाम एसोसेशन हो या मौनुल इस्लाम हो कृशन एसोसेशन हो हिंदू महासाबा हो सब ने एक ही आवाज में कहा कि हमें यूटी चाहिए रबेजिशनाप सिंग जी पूच रहते और क्या सेओशन गशिए बोलो और हमने कहा और कुछ नहीं चाहिए सिर्फ यूटी चाहिए हमने ये कहा था आज अब देख जी सुनने के शमता रखे सुनने के शमता रखे अभी तो टीलर है लेकिन उस वक्त एक दूर गढ़ना हमारे साथ गढ़ी आज मैं इस सदान को अवगात करना चाहूंगा तब के ले में आपके एंसी के डिस्टिक प्रेजिडेंट पीडीपी के डिस्टिक प्रेजिडेंट जिनों ने यूटी के मेमोरंडम को साइन किया उन लोगों को आपके कश्मीर के एंसी और पीडीपी ने वहां से प्रेस रिलीज जरी करके अपने पार्टी से बाहर निकाल आज जमोकरिशी की बात कर रहे हैं ये लोग तंत्रा की बात कर रहे हैं क्या वो थे आपका लोग तंत्रा लोगों का आवास बंद करना दबे एक कुछाले रखना ये आपका लोग तंत्रा था क्या अध्येख जी अध्यक जी मैं काल ग्यारा बाजे राज्य सबा के कर्शा शुरू होने से अभी तक मैं सून रहा था बहुत लोगों ने एक्विलिटी की बात किया दराथ इन सो सतर जाएगा तो जमु कश्मीर में एक्विलिटी नहीं रहेगा ये होगा वो होगा मैं सदन से पुछना चाता हूँ आपके माद्यम से इस सदन में मैं उनको पुछना चाता हूँ जो ऐसा वेक्तवा देते हैं आपने जब भारत सरकार से फ़ंड लेते समया जमु कश्मीर लदाख तीनों श्ट्रे आप फ़ंड लेके जाते हो जब लदाख में विकास करने के लिए आते हो तो पूरे लदाख के फ़ंड आपके खा जाते हो किया ये आपका एक्वालिटी ये जमु कश्मीर में दो पुछन है एक समर और एग ओर्जा है मैं पटिकुलर्ले मेंसन करके मैं आपको पहरा हूँ दोनों वहाँ पे सिविल सेकेटरीड है आप डेटा खोल के देखिए उस सिविल सेकेटरीड में लदाख के कितना मुलाजिम है क्या ये है आपका एक्वालिटी अगर आप थाउजन इंप्लोईस क्रियेट करते हो जोब क्रियेट करते हो जम्मु वाले तो खिर लाग जगड के खुछ ले ले लेते हैं लेकिन लदाख वालों को दस नुग्रियां भी आप नहीं देते हैं चैया ये है आपका एक्वालिटी हसनन मसूदी जी यूनिवर्सिटी इसके बात कर रहे थे मैं उनके साथ कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ मैं कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ आपने 2011 में कश्मीर में आपने एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी दिया जम्मू में एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी दिया जम्मू वालों ने लाट जगर के दिया लाया दिया नहीं लाट जगर के लिया लेकिन उस वक्ट में स्टूडेन यूनियन का लीडर था हमने जम्मू के इंस्टिटूशन इनों नहीं दिया यह है आपका एक्वालिटी हाल ही में यूनिवर्सिटी दिया तो नरिंदर मोदी जी ने दिया मोदी है तो मुम्किन है सही में काल रज्ज सबा में कॉंग्रेस के नेता गला फट फट के चे रहे थे कि वही लदाग के साथ क्या होगा लदाग के साथ क्या होगा मैं जनना चाहता हूँ आपके माद्यम से मैं जनना चाहता हूँ जब आप दोज़ाद में जम्मू कश्मीर के चिप मिनिस्टर से आपने वहाँ पे आज नया जिस्टिक बना है जिला चार आपने कश्मीर को दिया तो जम्मू अलों ने लड़ाई किया तो चार देना पड़ा लदाख को आपने एक जिस्टिक भी नहीं दिया क्या ये है आपका एक्वालिटी ये आपका एक्वालिटी है आज आप कहते हैं एक्वालिटी हमारे बाशा लदाकी बोटी बाशा कहते है कश्मीरी आपने लिपी ना होने से भी आपने रिकोगनेस किया एड़ के डूल में डाल दिया जम्मू के डोगरी उन्होंने अंदोलन किया तो उनको भी दे दिया लदाक के बाशा को आज तक अपने रिकोग में सिया क्या ये है आपका एक्वालिकी अजेक जी सेकुलरिजम और डेमोगरफी के बात किया जा रहे यहां पे मैं जानना चाहता हूँ जिस कश्मीरी पंडितों को आपने इस दरा 370 के मिस यूस करते हुए लाट मार के रातों राट निकाल दिया क्या ये है आपका सिकुलरिजम और इसी दरा 370 को आपने मिस यूस करते हुए काल वेक्तवा दे रहे घर से लदाक में पहले बहुत संक्या जयादा था आज मुस्लिम संक्या जयादा है मैं अफसोच के साथ कहना चाहता हूँ ये आपने दरा 370 को मिस यूस करके जमु कश्मीर में आपने बुदिस्ट को खतम करने के कोशिश किया ये है आपका डेमोग्राफिक मेंटेंग ये है आपके सिकुलरिजम अद्यक्ष महदया यही जिन परिवारों ने मैं नहीं कहता हूँ कि वहाँ पे शासन किया मैं कहता हूँ राज किया यही परिवारों ने 1979 में लदाग को बटवारा किया बुदिस मेजोरोटी के साथ ले डिस्टिक मुस्लिम मेजوریटी के साथ करगिल डिस्टिक और हम दोनों भईयों को लड़वाया आस्था यह है आपका सिक्विलिर्जम क्वूट डालो और आज करो क्या यह है आपका सिक्विलिर्जम आज करगिल के जिक्र कर रहे थे करगिल बंद है किसने का आपको करगिल बंद है जनने के कोशिश कीजिए मैं हूँ लडाख से मैं चून के आ रहा हूँ आप नहीं आ रहा है लडाख से आप बेठिए आप अराम से बेठिए आप बेठिए भैसाब आज तक आप लोगों ने बोला आज हमारा बोलने का मौका है बोठिए बेठिए आप मोदी चासा ने बेठिए ये ये सिर्फ सिर्फ एक रोड और छोटा सा मरकेट को करगिल समझ बेठिए बैसाब अगर आपको करगिल देखना है तो जांसकार जाएए वाका मौलबेक शारगोल जाएए आरियन बेली जाएए दर्सिक गर्खोन देखिए 70% करगिल के एरियस जो है वहां के लोग जो है आज इस डिसिजन को वेलकम लकरते हैं इस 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 बिल के समर्थन करते हैं आज देख जी आज ये वही वक्तवे दे रहा है अज देख जी सुनिये सुनिये मौका दीजे बोलने के समता रखे मैं आज के तरह किताबे पढ़के नहीं आता हूँ लेकिन ग्राउन की रियालिटी महसूस करके अज देख जी करगिल में करगिल में जो अभी कह रहा है ये इनोंने फोन करके करवा रहा है उनको भी नहीं पता है वो लोग क्या कर रहे है उनको अपने बविश्य के लिए सोचना चाहिए इनके जबन पर नहीं जाना चाहिए या अपने मुफ्ट के लिए अपने हिट के लिए किसे को भी ना चाहेंगे अध्यक जी अध्यक नहुदे बेटे बेटे सुनने के समता रखे अध्यक जी आज से 66 वार्ष पहले जन संग के संसापक डॉक्टर श्यमा परसाद मुखर जी ने 1953 में जो उन्हों ने संगर्ष लिया एक देश में दो विदान दो निशान और दो परदान नहीं चलेगा नहीं चलेगा और इसी के संकल्प में मैं गर्व के साथ केता हूँ इनको नहीं पता लदाग वालों ने अभी क्या किया आज तक 2011 में आज ये किरे कि हमारा जंडा जा रहा है वैसdemा आपका जंडा तो लदाग वालों ने 2011 में न कारा है लदाग आटोनमस हील डव्लमेंट काउंसिल ले ने रिजुलूशन पास किया 2011 में जमु कश्मीर के जो जंडा लदाग अटोनमस हील डव्लमेंट काउंसिल की चियर्मेन, एक्जिक्टिव काउंसलर जो केबिनेट और डिप्टे मिनिस्टर के रेंके होते उनको उनके गरी को लगता था हमने उस जन्डा को नकारा हमने नेशनल एंबलेम वाला वहाँ पे लगाया क्योंकि हम वारत देश का अटूट अंग बनना चाहिए यह है लगाग क्योंकि हम मानते हैं आन देश की शान देश की देश की हम संतान है तीन रंगों से तीन रंगों से रंग तिरंगा अपनी यह पहचान अध्याग जी अध्याग जी बड़े अरुनिकल बात है पंचेर एलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे और जब आपने कुर्सी के बड़े आएंगे तो पार्टिसिपेट करेंगे ग्राजूट डेमोक्रेसी नहीं आने देंगे लेकिन अपने गर का रोटी चलना चाहिए ऐसा विचारदारा हम एक्सेप्स की कर नहीं करेंगे अध्याग जी जो कुछ लोग जो मैं बार बार दो परिवार के जिकिर कर रहा हूं ये परिवारे जो है कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा जो डिन्डोरा पीट रहा है वो समाधान चाहने वालों में से नहीं है they are the parts of problem वो इस problem का इस समस्य का path बन चुके है अंग बन चुके है नशे में है वो वो आज भी समझ ले है कि कश्मीर तो मेरा बापका जगीर है नहीं रहा नहीं रहा नहीं है अध्यक्जी मैं आंच में मैं आंच में इसको conclude करने से पहले मैं भारत सरकार को दन्यवाद देना चाहता हूँ श्री नरंदर मोदी जी को ग्रेम अंत्री जी मानी नियामिश जी को और पूरे संहयोगी दल को और जिनके दल नहीं है लेकिन इस भील के फेवर में आने वाले हैं उन लोगों को भी मैं लदाख पूरे लदाख के निवासियों के और से दन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आज पहली बार इस भारत के इतिहास में लदाखियों के संटिमेंट को एस्प्रेशन को सुना जा रहा है उस लदाख के उस लदाख के जो चेईशीन के साथ पाकिस्तान के साथ सीमाएं लगते हैं उस लदाख के महतवपून को समझ रहे है इस सरकार में इस बील को हम वेलकम करते हैं और हम हम एक आंट में जो लोग अभी तक कन्फ्यूज में उनको एक रिक्वेस्ट छोटा सा करता है देश के लिए प्यार है तो जताया करो देश के लिए प्यार है तो जताया करो किसी का इंतिजर मत करो गर्ब से बोलो जाए हिन अब इमान से कहो बारतिया है हम स्वाब इमान से कहो बारत मता की जाए और वतमें में करो इस बील का समर्थन माने सदशे माने सदशे बहुत लंबी लोग सबाशेत्र से आते हैं और मैं देखता हूँ सदशे में हमेशा सार गर्वित बात केते हैं माने सदशे मैं जानता हूँ माने सदशे बहुत लंबी लोग सबाशेत्र है और नोजवान होकर जब भी सदर में बोलते हैं, मैंने जब भी देगा अच्छा बोलते हैं, ऐसे माने सदर्शों को सब को एप्रिशेट करना चीए। जब भी सदर्शों को सदर्शों को सदर्शों को सदर्शों को सब करना चीए। कि सबी बड़े नेताओने उनकी तारीफ की। अमिच्छा ने इसके बाद अपना भाशन जब लोग समा में दिया तो उसमें भी बकाइदा इनका जिक्र किया और तारीफ की। ये एक और वीडियो जो संसत से होकर हम तक पहुंचा दिलचस्प था इसलिए हमें लगा कि इस वीडियो को आप तक भी पहुंचाना चाहिए। कश्मीर पर दिललन टॉप की गवरेज आपको कैसी लगी प्लीज हमें जरूर बताएं ये वीडियो यहीं तक मेरा नाम नीरज है और इस वीडियो को शूट करने के दौरान कैमरी की पीछे मेरे साथ में मेरे साथ ही राशित थे शुक्रिया